हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और इस वीडियो में बात करेंगे जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अपडेट्स निकल कर आए हैं स्टॉक्स के ऊपर उसके बारे में। सो सबसे पहले दोस्तों शुरू करते हैं MCX से। सो MCX अपने आप में काफ़ी दमदार तेज़ी रेगुलरली दिखा रहा है। ऐसा नहीं है कि तेज़ी वहाँ पर आपको नहीं देखने को मिल रही, काफ़ी बढ़िया तेज़ी देखने को मिल रही है। 2047.95 पे स्टॉक ने फ्राइडे को भी क्लोजिंग दी थी और पिछले एक महीने में MCX करीबन 15% ज़्यादा चढ़ चुका है और लास्ट छः महीनों में ओवरऑल 35% से ज़्यादा की रिटर्न दे चुका है। लेकिन डेफिनेटली दोस्तों जो रिटर्न मिल रहे थे, जो तेज़ी देखने को मिल रही थी, वो एक काफ़ी बड़े चेंज के कारण है, कारण थी और वो चेंज जो है वो डेफिनेटली अब SEBI के द्वारा भी अप्रूवल कर दिया गया है। बेसिकली हुआ क्या है, MCX को SEBI के नए टेक पैनल से एनओडी मिल चुकी है कि वो अपना नया डेरिवेटिव्स प्लेटफॉर्म बेसिकली लॉन्च कर सकते हैं। तो देखिए साफ-साफ खबर क्या है, the SEBI tech panel approval comes day after the capital markets regulator urge MCX to put on hold its proposed go live of the new commodity derivative platform planned for the October first week. हुआ क्या था, बेसिकली इनके एक प्रपोजल को कह दिया गया था कि अभी आप होल्ड पे रखिए, लेकिन अब दोस्तों जो खबर निकल के आ रही है वो ये है कि SEBI के द्वारा उस टेक पैनल को एनओडी दे दी गई है कि आप लॉन्च कर सकते हैं आपका न्यू डेरिवेटिव प्लेटफॉर्म। तो बेसिकली यहाँ पर आप कह सकते हैं कि जो इम्पोर्टेंट अपडेट है या फिर जो कह सकते हैं MCX में एक बड़ा बदलाव आने वाला है वो अब बिल्कुल होता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि इस नए डेरिवेटिव प्लेटफॉर्म से और ज़्यादा हम कह सकते हैं कि बढ़िया तरीके से MCX में ट्रेडिंग हो पाएगी और इसके कारण यहाँ पर एक बढ़िया हम कह सकते हैं वॉल्यूम्स के बारे में भी बातचीत हो रही है और काफ़ी नए कस्टमर्स भी ऐड हो सकते हैं, ऐसा बाज़ार में बातचीत चल रही है। बट ये है कि दोस्तों ये जो नया CDP प्लेटफॉर्म है ये मेंबर्स को सबसे पहले तो रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर, कोलैटरल मैनेजमेंट के ऊपर और सेटलमेंट के ऊपर काफ़ी सारी सर्विसेज प्रोवाइड करता हुआ देखने को मिलेगा इसके मेंबर्स को और मार्केट पार्टिसिपेंट्स को। और ये कह सकते हैं कि यहाँ पर एक बड़ा बदलाव ला सकता है, इसीलिए बेसिकली MCX ये नया प्लेटफॉर्म लेके आया ताकि इससे बढ़िया और हम कह सकते हैं ट्रांसफॉर्मेशन की तरफ MCX खुद बढ़ा है, ये बेसिकली बताया जा रहा है। तो अपने आप में काफ़ी बढ़िया खबर है। अब देखते हैं कल किस तरीके से MCX इसके ऊपर रिएक्शन देता है। वैसे तो काफ़ी रिएक्शन ऑलरेडी देखने को मिल चुका है, बट और रिएक्शन देखने को मिल सकता है क्योंकि जो एनओडी है वो बेसिकली पास हो चुकी है। दोस्तों जो अगली खबर है वो है टाइटन के ऊपर। सो टाइटन का Q2 अपडेट निकल कर आया है जिसमें कंपनी ने 20% के रेवेन्यू ग्रोथ देखी है और 81 new customers, sorry 81 new stores basically यहाँ पर कंपनी ने ऐड किए हैं Q2 के अंदर। अब देखिए ये जो Q2 अपडेट है वो Q2 रिजल्ट का नहीं है, Q2 का मतलब है कि सेकंड क्वार्टर की अपडेट्स कंपनी के द्वारा दिए जा रहे हैं, अर्निंग्स अलग से कंपनी पेश करती है। लेकिन ये बात ज़रूरी है कि कंपनी ने बताया कि एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है 20% की, प्लस 81 नए स्टोर्स बेसिकली कंपनी ने एडिशन यहाँ पर किया है, नए 81 स्टोर्स बेसिकली ऐड किए हैं। और जो अब इनका ग्रुप रिटेल प्रेजेंस है वो ऑलमोस्ट 2859 स्टोर्स का हो चुका है, जो अपने आप में काफ़ी बढ़िया दिखता है। तो ये देखिए ज़रूरी है टाइटन के लिए बिकॉज़ टाइटन अगर देखा जाए तो 19 परसेंट की रेवेन्यू ग्रोथ दिखा था और 20 परसेंट की डोमेस्टिक बिजनेस में भी ग्रोथ देखने को मिली है। जो इंडिया से India to the international entities company दिखा रही है। तो ये है कि हाँ टाइटन लगातार ग्रो कर रहा है और लगातार दोस्तों बढ़ता जा रहा है, इसमें कोई दोहराई नहीं है। कंपनी ये भी कहा है कि building on the positive Q one momentum domestic consumer sales exhibited strong YOY growth and were led by double digit growth in the buyers and the ticket size. तो ये है कि हाँ यहाँ पर लगातार ग्रोथ देखने को मिल रही है। दूसरी बात क्या है कि अब जो क्वार्टर आने वाला है या फिर जो क्वार्टर चल रहा है, अब इसके अंदर दोस्तों फेस्टिव सीजन है और फेस्टिवल सीजन के अंदर डेफिनेटली ज्वेलरीज की अपने आप में काफ़ी ज़्यादा डिमांड रहती है और तो ये तो यहाँ पर मुझे लगता है कि और बढ़िया डिमांड देखने को मिलेगी। ऑब्वियसली ये एक ऐसा क्वार्टर होता है क्यू थ्री का जिसमें कंपनी काफ़ी बढ़िया प्रदर्शन करती है और इसकी एक्सपेक्टेशंस हाँ हर शेयर होल्डर को रहती भी है, क्योंकि आपको पता ही है दशहरा है, नवरात्रि है, उसके बाद दिवाली है। दिवाली में तो अपने आप में काफ़ी ज़्यादा खरीदारी होती है। तो आई थिंक इसके लिए अब ये आने वाला क्वार्टर भी काफ़ी बढ़िया रहेगा, plus Q one Q two अच्छे रहेंगे तो बिल्कुल यहाँ पर स्टॉक के अंदर इम्पैक्ट आना स्वाभाविक सी बात है। टाइटन में देखा जाए तो वैसे अच्छी खासी तेज़ी थी। फ्राइडे के सेशन के अंदर 2.76 परसेंट का एक बढ़िया आपको उछाल देखने को मिला था और पिछले जो हफ्ता था उसके अंदर स्टॉक ऑलमोस्ट पाँच परसेंट बढ़ा भी था और पिछले एक महीने में ओवरऑल स्टॉक 2.86 परसेंट के आसपास की तेज़ी दिखा चुका है। शेयर का 52 वीक हाई 3352 रुपीज़ का है और उसके आसपास ही बिल्कुल ट्रेडिंग भी हो रही है। और देखिए टाइटन तो एक अपने आप में पोर्टफोलियो स्टॉक है जो लंबी अवधि के लिए जिसको अपने पोर्टफोलियो का हिस्सा बनाकर बिल्कुल रखना चाहिए। और अपने आप में रिटर्न्स तो आपको पता ही किस तरीके के दिए, भले वो लास्ट छः महीने के हो, भले वो इस साल की शुरुआत से हो, भले वो पिछले पाँच साल के हो, तो यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं है। जस्ट ये है कि आपका पेशेंस कितना रख सकते हैं। पेशेंस का हमेशा दोस्तों इस कंपनी ने अच्छा खासा रिटर्न प्रोवाइड किया है और जो अपने आप में दोस्तों जिन्होंने भी लंबे समय के अंदर इसके अंदर अपना पैसा रखा है उनका पैसा काफ़ी ज़्यादा बढ़ाकर टाइटन ने डिलीवर किया है। तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, प्लस कंपनी बढ़िया लगातार ग्रोथ करती आ रही है। दोस्तों अगली बात करते हैं Jupiter lifeline hospital के ऊपर। तो Jupiter lifeline hospitals के नंबर्स निकल के आए और नंबर्स बढ़िया थे, नंबर्स में आपको ग्रोथ देखने को मिली। लेकिन जो सबसे बढ़िया बात है वो यही है कि दोस्तों जो कंपनी ने कहा था कि डेट फ्री के ऊपर कंपनी का फोकस रहेगा, जो भी पैसा IPO के प्रोसीड से कंपनी ने आ, उठाया है तो कंपनी ने डेट फ्री अपने आप को बना भी लिया है। मैं आपको बताऊंगा नंबर्स भी कंपनी के, बट अच्छी बात क्या है कि कंपनी डेट फ्री हो चुकी है। Jupiter lifeline hospital के ऊपर अब कोई भी डेट नहीं बचा है। स्टॉक देखिए लगातार बढ़िया कर रहा है। वैसे देखा जाए तो वैल्यूएशन अपने आप में काफ़ी एक्सपेंसिव है क्योंकि ऑलमोस्ट हंड्रेड के ज़्यादा की प्राइस टू अर्निंग पे स्टॉक ट्रेड करता है। और देखा जाए तो पिछले जब से लिस्ट हुआ है अगर देखा जाए तो तब से रिटर्न्स अगर देख सात आठ परसेंट के डिलीवर कर चुका है और बढ़िया मतलब आपको तेज़ी देखने को मिली है। ऐसा नहीं कि कोई खास गिरावट देखने को मिली, शेयर लगातार बढ़िया करते आ रहा है। बट अब ये है कि देखिए वैल्यूएशंस के हिसाब से स्टॉक थोड़ा सा एक्सपेंसिव नज़र आता है बिकॉज जैसे मैंने कहा कि हंड्रेड के प्राइस अर्निंग से ऊपर ये ट्रेड करता है। दूसरी बात जो इसके पीयर्स है, राइट, वहाँ पर अभी भी जगह काफ़ी ज़्यादा दिखती है बढ़ने की, बट देखते हैं क्योंकि देखिए बहुत बार क्या होता है बाज़ार वैल्यूएशंस के ऊपर फोकस ना करके कंपनी की ग्रोथ के ऊपर फोकस करता है और I think Jupiter lifeline hospital बढ़िया कर रहा है, इसमें कोई दोहराए नहीं है। तो अगर नंबर्स की बात करता हूँ मैं Jupiter lifeline hospitals की, तो definitely in terms of revenue, revenue में दोस्तों कंपनी की ग्रोथ देखने को मिली है। रेवेन्यू जो कंपनी का पिछले, अ, पिछले साल तक करीबन two zero five five, sorry, two double zero, two double zero five million का था, क्योंकि नंबर्स मिलियन में है, तो वो बढ़ के two four three two million का हो चुका है। वहीं अगर देखा जाए तो revenue quarter on quarter basis पर भी, अ, इंक्रीज कंपनी का होता हुआ नजर आया है। ज़रूर बहुत बड़ा ग्रोथ तो नहीं है, बट ग्रोथ देखने को मिला है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों आगे कंपनी के टोटल इनकम के बारे में, तो जो टोटल इनकम है वो 2025 मिलियन से बढ़ के 2482 मिलियन पर पहुंच चुकी है। और जो पिछले क्वार्टर में कंपनी की टोटल इनकम थी 2457 मिलियन, वो भी बढ़ चुकी है, 2482 मिलियन पर आ चुकी है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों कंपनी के प्रॉफिटेबिलिटी के ऊपर, तो जो कंपनी का प्रॉफिट फॉर द पीरियड रहता हुआ नजर आया वो पिछले साल तक करीबन था 304 मिलियन का, वो बढ़ के 539 मिलियन हो चुका है। वहीं जो पिछले क्वार्टर में कंपनी ने 157 मिलियन का प्रॉफिट शो किया था वो बढ़ के 539 मिलियन का हो चुका है। लेकिन इसके अंदर खास बात यही है कि दोस्तों कंपनी को डेफर्ड टैक्स मिला है। डेफर्ड टैक्स मतलब यही है कि बेसिकली कंपनी को यहाँ पर टैक्स क्रेडिट हुआ है और वो कितना हुआ है दोस्तों, करीबन 304.44 का। तो इसके कारण दोस्तों जो कंपनी का मुनाफा है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है, तो उसका एक एक्सेप्शन हम कह सकते हैं। बट ये है कि यहाँ बढ़िया ग्रोथ देखने को मिली है कंपनी के नंबर्स के अंदर, उसमें कोई दोहराए नहीं है। ज़रूर क्यू वन के तौर पे इतनी ग्रोथ नहीं है, बट ओवरऑल जो खास बात है वो यही है कि कंपनी अपने आप को कर्ज मुक्त बनाने में अभी कामयाब हो चुकी है। अब दोस्तों सब IPO की ग्रे मार्केट जान लेते हैं। तो ग्रे मार्केट में एक नया एसएमई IPO आ चुका है जिसका नाम है Arvind and company. So Arvind and company का IPO ओपन होने वाला है फ्रेंड्स बारह अक्टूबर से सोलह अक्टूबर के बीच में। फोर्टी फाइव का प्राइस बैंड है, कोई ग्रे मार्केट नहीं है। कमिटेड कार्गो का grey market twenty rupees currently चल रहा है, अभी ओपन है IPO। शार्प चेक्स का ग्रे मार्केट दस रुपये है। प्लाजा इन्फोटेक का ग्रे मार्केट एट रुपीज़ है। विष्णु सूर्य प्रोजेक्ट्स का IPO का ग्रे मार्केट ये भी एक एसएमई है, आठ रुपये है। कर्णिका इंडस्ट्रीज़ का कोई भी ग्रे मार्केट नहीं है। प्लाजा वायर्स जिसका अलॉटमेंट का सब वेट कर रहा है, अब देखना है कि कल आएगा कि परसों आएगा। ट्वेंटी थ्री रुपीज़ इसका करंट ग्रे मार्केट चल रहा है। वीवा ट्रेड कॉम का कोई ग्रे मार्केट नहीं है। सुनीता टूल्स का ट्वेंटी रुपीज़ ग्रे मार्केट है। गोयल सॉल्ट का twenty five rupees grey market है। ई फैक्टर्स एक्सपीरियंसेस का thirty two rupees grey market है। कैनेराइज ऑटोमेशंस का फाइव रुपीज़ ग्रे मार्केट है। वन क्लिक लॉजिस्टिक्स का फिफ्टी रुपीज़ ग्रे मार्केट है। कॉन्टोर स्पेस का सेवन रुपीज़ ग्रे मार्केट है। सिटी एग्रो का कोई ग्रे मार्केट नहीं है और अरेबियन पेट्रोलियम का सेवन रुपीज़ ग्रे मार्केट है। तो अभी इतना करंट ग्रे मार्केट बेसिकली हर एक IPO का चल रहा है।
अब दोस्तों बहुत ही जल्दी एक स्टॉक का बोनस होने वाला है जिसका नाम है R M C switch gears. R M C switch gears का जो एक्स डेट है बोनस का वो है तेरह अक्टूबर का, और वन इस टू टू के रेशियो में दोस्तों बोनस बेसिकली मिलने वाला है। तो तेरह अक्टूबर से पहले पहले अगर आपको इंटरेस्ट हो, अगेन कोई भी रिकमेंडेशन तो है नहीं, बट अगर इंटरेस्ट हो तो कोई यहाँ पे स्टॉक को आपको तेरह अक्टूबर से पहले लेना पड़ेगा। तो इस वीडियो दोस्तों इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends for watching this.